मरने के बाद स्वर्ग के द्वार पर चार व्यक्ति खड़े थे. इन चार व्यक्तियों में पहला राजा था, दूसरा एक बिजनेसमेन था, तीसरा पंडित था और चौथा एक आम आदमी मजदूर था. किसी को भी यह पता नहीं था कि कौन स्वर्ग के अंदर प्रवेश कर पाएगा और कौन वहीं से बापस लोटा दिया. जाएगा सब स्वर्ग का दर्वाजा खूलने की राह देख रहे थे और आपस में बाते कर रहे थे. जैसे कि राजा को मरने से पहले से ही आदत थी, उसने अपनी बात सबसे पहले बताई, राजा ने कहा मैं बहुत प्रख्यात राजा हूँ, मैंने धर्ती पर अपना बहुत नाम कमाया है, इसलिए पूरी संभावना. है कि मैं ही स्वर्ग में जाऊंगा, फिर व्यापारी ने अपनी बात सामने रखी वह बोला, मैंने धर्ती पर खूब धन कमाया, और उस धन से मैंने सैकडों लोगों की मदद की, इसलिए मैं ही स्वर्ग का हकदार हूँ, अब बारी थी पंडित की, तो पंडित ने मुह खो को याद करते हैं, इसलिए स्वाभाविक है कि स्वर्ग में पंडित का स्वागत किया जाएं, जब सब ने अपना अपना पक्ष रख दिया, तब सब की नजर उस मजदूर पर, थी जो चुपचाप अपनी नजरें नीचे जुकाए बिना कुछ बोले वहीं पर खड़ा रह स्वर्ग का दर्वाजा खुला और वहाँ पर एक देवदूत आकर खड़ा हो गया, देवदूत के हाथों में एक पुस्तक थी जिसमें इन सभी के कर्मों के बारे में लिखा हुआ था, देवदूत ने सबसे पहले राजा को अपने पास, बुलाया और उसको पूछा, तु तुम्हें अंदर आने देना है, या नहीं, राजा ने कहा, मेरा राज्य जितना बड़ा था, उतना ही समरिद्ध था, और मेरी राज्य के सभी लोग खुशाल थे, सभी बड़े आनन्द से रहते थे, मैंने उन्हें कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं होने, दी, यही मेरे अच्छे कर्म है, देवदूत ने अपने पुस्तक में देखा और देखने के बाद राजा से कहा, तुम सच बोलते हो, तुमने अपने राज्य की प्रजा को बहुत सुखी रखा था, लेकिन तुमने अपने राज्य की सीमा बढ़ाने के लिए जितने युद्ध किये थे, उन युद्ध की वजह से हजारों, सैनिकों ने अपनी जान गवा दी थी, उन हजारों सैनिकों के परिवार के दुख का कारण तुम बने थे, इसलिए तुम स्वर्ग में नहीं आ सकते, अब बारी थी व्यापारी की, व्यापारी से जब देवदूत ने पूछा कि तुम्ह कई निराश्रित लोगों के लिए घर बना कर दिया है, यह मेरे अच्छे कर्म है, देवदूत ने फिर से अपने पुस्तक में ध्यान से देखा और देखने के बाद व्यापारी से कहा, तुम्हारा कहना भी ठीक है कि तुमने बहुत दान धर्म किया है, लेकिन यह दान धर् उन पैसों को कमाने के लिए तुमने न जाने कितने जूट बोले हैं, कितनी हैराफेरिया की है और कितनी मिलावते की है इसलिए तुम भी स्वर्ग में नहीं आ सकते, जब पंडित से यही सवाल किया गया, तो पंडित ने बड़े ही, आत्मविश्वास के साथ कहा, मैंने अ अच्छे कर्म और क्या ही हो सकते हैं? स्वर्ग के दर्वाजे पर आकर बदल गई थी, धर्ती पर जिन कामों को अच्छा, समझा जाता है उनका यहां पर कोई मूल्य नहीं था, यमदूत ने जब इस मजदूर को अपने पास बुलाया और इस से पहले कि वह उससे उसके अच्छे कर्मों के बारे में पूछता दूर बोल पड़ा, प्रभू मैं जानता हूं कि मैं भी स्वर्ग में आने के लायक नहीं हूं लेकिन मैं फिर भी एक बार, बाहर से ही स्वर्ग को जांक कर देखना चाहता हूं, बस इस से ज्यादा मेरी कोई इच्छा है ही नहीं, क्योंकि ऐसी इच्छा पालने के लिए मै मैंने जीवन में कुछ भी नहीं किया है, मैं पूरा दिन महंत करता और जो भी पैसे कमाता उन्हें अपने परिवार के पालन पोशन में खर्च कर देता, इसलिए दान धर्म के लिए कुछ बचता ही नहीं, लोगों की भला मैं क्या सेवा करता क्योंकि काम के बाद जो थोड सा समय मिलता उसको अपने ही बूढे माबाप की सेवा में बिता देता और यह सब करने के बाद मैं कभी कभी मंदिर भी चला जाता और भगवान से जैसा भी मुझे दिया है, उस जीवन के लिए धन्यवाद कहता, देवदूत ने अपनी पुस्तक में बड़े ध्यान से फिर उसने मजदूर से पूछा कि तुम याद करके बताओ तुमने कभी तो कोई अच्छा काम किया होगा। मजदूर ने थोड़ी देर सोचने के बाद बोला, हाँ मुझे थोड़ा थोड़ा याद है। और उस दिन में खुद भूखा सोया था, मजदूर की बात सुनने के बाद। देवदूत मुस्कुराया और मजदूर को बड़े सम्मान से स्वर्ग के अंदर लेकर गया। दोस्तों अच्छे कर्म लोब, मोह, माया इन सब भाव में आकर नहीं किये जाते और ना ही उन्हें अच्छे कर्मों की श्रेणी में गिना जाता है। निस्वार्थ भाव से किया गया एक ही अच्छा कर्म भी आपके जीवन, के सारे पाप धोने की शक्ती रखता है। इसलिए जब भी मौका मिले निस्वार्थ भाव से और अच्छे मन से अच्छे कर्म किया करें।